किसी थैले से गेंद निकालने पर आधारित प्रायिकता के क्वेश्चंस पढ़ेंगे इस वीडियो में। नमस्कार, स्वागत है आप सभी का आपके YouTube channel Yogesh Tomar maths पर। जैसा कि हम पिछली क्लासेस में पढ़ चुके हैं डाइस पर बेस्ड क्वेश्चंस, ठीक है, साथ के साथ हमने पढ़े कॉइन्स पर बेस्ड क्वेश्चंस, साथ के साथ हमने पढ़े कार्ड्स पर बेस्ड क्वेश्चंस। इस वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं गेंदों पर आधारित, किसी थैले से या किसी बाल्टी से या किसी बकेट से गेंदें निकालने पर क्या probability होगी। हरी रंग की, लाल रंग की, बहुत तरह की गेंदें होंगी, उन गेंदों में से कोई स्पेसिफिक गेंद चुनने की probability क्या होगी। तो स्टार्ट करते हैं हम अपने पहले क्वेश्चन से। लेकिन अगर जिन लोगों ने मेरी पिछली वीडियोस नहीं देखी हैं, पहले जाइए, जाकर पहले Permutation, combination और probability की सभी वीडियोस देखिए, जिससे कि आपको ये सारी बातें बहुत अच्छे से समझ में आ सकें। क्योंकि probability समझने के लिए combination का समझना बेहद जरूरी है, Permutation का समझना बेहद जरूरी है। अगर ये दोनों बेहतर आते हैं तो probability आपकी ऑटोमेटिकली ही बेहतर हो जाएगी। क्लियर है? तो आप जाइए, पहले पिछली वीडियोस देखिए, लिंक डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, वहां से आप जाकर ये सभी वीडियोस देखिए और अच्छे से समझिए। चलिए हम शुरू करते हैं अपने पहले क्वेश्चन पर। एक बैग में चार हरी, पांच काली और चार लाल गेंदें हैं। ठीक है भाई, यहां पर चार हरी हैं, पांच काली हैं और चार लाल हैं, मतलब भैया four green and five black and four red. ठीक है, अब ये बोलता है एक गेंद को अनियमित ढंग से निकाला जाता है तो क्या संभावना है कि यह लाल रंग की होगी। अब ध्यान से सुनिएगा, ये बहुत आसान होता है, इसमें ज्यादा कुछ दिमाग लगाने की जरूरत नहीं होती है। लोग डर ही जाते हैं गेंद के नाम पर, लेकिन एक्चुअल में यहां पर probability निकालना बहुत आसान होता है, क्योंकि मैंने आपको पहले भी बता चुका हूं कि probability का सीधा संबंध है फेवर अपॉन टोटल से, है ना। और फेवर अपॉन टोटल मतलब मेरे फेवर में जितने outcomes हैं और टोटल मेरे पास जितने outcomes हैं, यही मेरी probability होती है। अब देखो उधर, यहां पर आपको क्या चाहिए भाई कि ये उसने दे रखी है चार ग्रीन और पांच ब्लैक और चार रेड, एक बॉल निकालनी है और उसके रेड होने की probability पूछ रहा है। वो गेंद कैसी होनी चाहिए? रेड होनी चाहिए। मुझे बताओ मेरे फेवर में कितनी रेड हैं, तो मेरे फेवर में चार रेड हैं, तो भैया चार रेड हैं, ठीक है, और एक ही गेंद निकालनी है तो उस गेंद के मेरे फेवर में होने की कितनी संभावनाएं हैं? चार संभावनाएं हैं, क्योंकि जितनी भी आपके बैग में गेंद हैं उनमें से मेरे फेवर में सिर्फ चार गेंद आ रही हैं। और कितनी गेंद हैं बैग में भाई? चार और पांच नौ, नौ और चार तेरह, तेरह गेंदों में से चार गेंद हैं जो मेरे फेवर में हैं। तो इस क्वेश्चन के लिए जो probability होगी वो फोर बाय थर्टीन होगी। कितनी होगी? फोर बाय थर्टीन होगी इस क्वेश्चन के लिए probability. अब इसी को हम combination से कैसे सॉल्व करेंगे तो मुझे बताओ भाई, मेरा फेवर, तो फेवर मुझे जो गेंदें चुननी है वो एक गेंद चूज करनी है, और कितनी गेंदों में से? चार गेंदों में से। तो भाई फोर सी वन ये मेरी फेवरेबल outcomes हो गए, ठीक है। तो चार गेंदों में से एक गेंद चुनने के टोटल तरीके कितने हो गए भाई? फोर सी वन हो गए। लेकिन हमारे पास बैग में कुल कितनी गेंदें हैं? तो भाई बैग में से एक गेंद निकालने की कितने टोटल ढंग बन सकते हैं, कितने outcomes बन सकते हैं, वो बनेंगे चार और पांच नौ और चार तेरह, तो थर्टीन सी वन, तेरह में से एक गेंद चुनने के लिए ये टोटल outcomes बनेंगे। लेकिन मेरे फेवर में चार गेंदों में से एक गेंद चुननी है तो फोर सी वन ये मेरी फेवरेबल outcomes होंगे, ठीक है। और probability क्या होगी? Favourable outcomes upon total outcomes. अब इसको सॉल्व करेंगे तो भाई फोर सी वन को ओपन करोगे आप तो चार को एक बार ही ओपन कर दो, फैक्टोरियल चार को, ठीक है। ऐसे ही थर्टीन सी वन का मतलब है कि थर्टीन को भी एक बार ही ओपन कर दो, और यहां से एक और एक है तो फैक्टोरियल वन का वैल्यू वन ही होता है, क्लियर है। तो भी आंसर फोर बाय थर्टीन आएगा। तो आप combination लगाओ या आप डायरेक्ट इंडिविजुअल आप नो, ऐसे ही नॉन टेक्निकल लैंग्वेज का यूज करते हुए और उसको सॉल्व करो, तो दोनों केसेस में आंसर पर कोई फर्क नहीं पड़ेगा, लेकिन तरीके से तमीज से करना है। और बेहतर रहेगा कि अगर आप combination अच्छे से जानते हैं जिससे आपकी कोई गलती की गुंजाइश नहीं बनेगी, और अगर गलती से बचना है तो combination ज्यादा बेहतर तरीका है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। एक बैग में चार हरी, पांच काली और चार लाल गेंदें हैं, सेम है भाई, फोर ग्रीन है, फाइव ब्लैक हैं और फोर रेड हैं, इतनी ही गेंदें हैं इस बैग में भी। और एक गेंद को यहां से फिर से निकाला जाता है, one ball is drawn at random, what is the probability that is either green और रेड। अब मेरे को चाहिए क्या कि वो ईदर, ईदर बोल रहा है भाई, है ना। अब ईदर के केस को समझिएगा, ईदर ग्रीन, ठीक है, और रेड। अब मेरे फेवर में दो आउटकम हो गए भाई, या तो ग्रीन हो तो भी मेरे फेवर में है, और अगर रेड भी हुई तो भी मेरे फेवर में है। दोनों बातों को समझने की कोशिश कीजिएगा। या का केस हो गया मतलब ये दोनों बातें मेरे फेवर में है, प्लस लगेगा, क्लियर है। अगर आप कहो कि ग्रीन होने की probability अलग निकालो, फिर उसके बाद रेड होने की probability अलग निकालो, बिल्कुल जी निकाल सकते हो आप, या उन्हीं दोनों outcomes को एक बार में ऐड करके भी लिख सकते हो आप, ठीक है भाई। अगर मैं कहूं कि ग्रीन होती तो मेरे फेवर में कितने outcomes होते, चार होते, ठीक है। और वहीं पर अगर रेड होती तो मेरे फेवर में कितने outcomes होते भाई, तो यहां पर भी चार होते, और यहां टोटल प्लस लगा दीजिए, और कितने में से लाला, तो तेरह में से, कितने में से, तो तेरह में से, यहां पर भी तेरह ही बॉल बनेंगी। तो ये probability हो गई भाई चार और चार आठ और आठ बटे तेरह, इस क्वेश्चन के लिए probability हो गई, क्लियर है। अब इसी को आप combination से कैसे करते, तो अगर ग्रीन चुननी है तो फोर सी वन, क्योंकि ग्रीन हमारे पास चार ही है, तो चार में से एक गेंद चुनने के तरीके हो गए फोर सी वन। या अब या का केस है तो प्लस लगा दो भाई। अब रेड चुननी है तो रेड चुनने के लिए तो फोर सी वन, क्योंकि हमारे पास गेंद कितनी है रेड तो चार है, चुननी कितनी है एक ही चुननी है तो भाई फोर सी वन। और कितने हैं टोटल गेंद भैया तो तेरह, और तेरह में से कितनी चुननी है एक चुननी है, तो ये टोटल तरीके हो गए। अब इसको सॉल्व करते तो आप यहाँ पर ये सॉल्व करने के बाद क्या आता भाई, चार ही आता, और ये भी सॉल्व करने के बाद क्या आता, चार ही आता, और अपॉन तेरह सी वन इसको सॉल्व करने पर भी तेरह आता, तो ये total eight by thirteen probability हो जाती इस क्वेश्चन के लिए। तो चाहे आप combination लगाओ चाहे आप डायरेक्ट सॉल्व करो, लेकिन बेहतर रहेगा कि आप combination लगाओ जिससे गलती की गुंजाइश कम रहेगी। मैं बार बार बोल रहा हूँ इस बात को, ठीक है। आप इसको भी बोल सकते हो, लेकिन ये आपका नॉन टेक्निकल लैंग्वेज वाला फंडा आपको अपनाना पड़ेगा, लेकिन इस पर थोड़ी सी प्रैक्टिस ज़्यादा करनी पड़ेगी, लेकिन आसान है, है ना, कैलकुलेशन कम लगती है, डायरेक्ट आंसर आते हैं। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। एक बैग में पांच हरी हैं, ठीक है भाई, अब की बार पांच ग्रीन हैं और छह ब्लैक हैं, तो छह ब्लैक हैं बड़े भैया, और चार गेंद जो हैं वो नीली हैं, तो भाई चार ब्लू हैं, ठीक है, अब चार ब्लू हैं। अब यहाँ पे क्या बोलता है ये कि एक गेंद को यहाँ पर फिर से निकाला जाता है और क्या संभावना है कि यह काली हो या नीली हो। अब मुझे बता दो काली या नीली होने के लिए पूछ रहा है वो, तो उम्मीद है कि पिछले क्वेश्चन को आपने देखा होगा, अच्छे से समझे होंगे, मेरे फेवर में काला या नीला या का केस प्लस का हो गया। आंसर आप इस क्वेश्चन का ओरली मार देंगे, लेकिन मुझे कमेंट में जरूर लिख दीजिएगा, ठीक है। इस क्वेश्चन का आंसर कमेंट में जरूर लिख दीजिएगा, क्योंकि आप ओरल इस क्वेश्चन का आंसर दे सकते हो, आप इसके कैपेबल हो, ठीक है भाई। तो आप एबल हो इस चीज के, आप आंसर देने के लिए बिल्कुल इतना तो सीख चुके होंगे, और मुझे भी थोड़ा अच्छा लगेगा कि आप लोगों ने मेरी वीडियो देखी और आप सीख पाए, ठीक है। तो हम अगले क्वेश्चन पर बात करते हैं। यहां पर बोल रहा है भाई चार हरी हैं, ठीक है भाई, फोर ग्रीन हैं, सेवन ब्लैक हैं, बहुत अच्छे, फाइव रेड हैं, बहुत अच्छे। अब ये केस है और दो गेंद को अनियमित ढंग से निकाला जाता है। अब यहाँ पर कितनी गेंद निकाली जा रही हैं, दो गेंद निकाली जा रही हैं भाई साहब, two balls are drawn at random, ठीक है। अब यहाँ पर बोला जा रहा है कि क्या संभावना है कि यह हरी रंग की हो, तो दोनों की दोनों उसको ग्रीन चाहिए, दोनों कैसी चाहिए उसको, ग्रीन चाहिए, ठीक है। तो दोनों ग्रीन चाहिए उसको, एक दूसरे कलर की नहीं चाहिए, मतलब दोनों गेंदें पहली भी दूसरी भी दोनों ही ग्रीन होनी चाहिए। चलो हो गया सवाल। अगर हम combination लगाते हैं तो ग्रीन कितनी है मेरे पास भाई, तो मेरे पास चार हैं, ठीक है। दोनों ग्रीन होने के लिए तो मेरे पास मेरे फेवर में चार बॉल हैं। अब मुझे बताओ मुझे चार बॉल में से कितनी बॉल चुननी है भाई, दो चुननी है, क्योंकि दोनों की दोनों ग्रीन मांग रहा है, तो भाई चार में से दो चुननी है। और यहाँ पर टोटल गेंदें कितनी हो गई, चार और सात ग्यारह और पांच सोलह, तो टोटल गेंदें सोलह हो गई, ठीक है। अब यहाँ पर दूसरी कंडीशन क्या होगी, तो सिक्सटीन सी टू होगी।
तो यहाँ टोटल outcomes बनेंगे दो गेंद चुनने के थैले में से तो वो बनेंगे सोलह सी टू। लेकिन मेरे फेवर में ग्रीन होने के लिए मेरे फेवर में कितनी कंडीशन है, कितने outcomes हैं, चार हैं। उन चार गेंदों में से मुझे कोई दो गेंद चुननी है जो मेरे फेवर में होंगे। क्लियर है? तो यहाँ फोर सी टू को ओपन किया हमने तो फोर इंटू थ्री और अपॉन सी टू टू तो टू फैक्टोरियल को ओपन कर दो भाई टू इंटू वन। अब यहीं से सिक्सटीन सी टू को सॉल्व करते हैं हम तो सिक्सटीन को टू टाइम्स ओपन कर दो भाई फैक्टोरियल सिक्सटीन को तो सोलह इंटू पंद्रह और यहाँ टू फैक्टोरियल को ओपन करोगे तो टू इंटू वन। अब इससे ये कैंसिल आउट हो जाएगा। अब यहाँ से सॉल्व कर लो भाई तो चार से सोलह मेरे हिसाब से चार बारी और तीन से पंद्रह मेरे हिसाब से पाँच बारी। तो यहाँ हो जाएगा वन अपॉन फोर फाइव ज़ा ट्वेंटी। तो इस क्वेश्चन का जो आंसर होगा वो वन अपॉन ट्वेंटी होगा। तो इस क्वेश्चन की जो probability होगी, दोनों गेंदों के ग्रीन होने की जो probability होगी वो वन बाय ट्वेंटी होगी। कितनी होगी? वन बाय ट्वेंटी होगी। क्लियर है? अब इसी को हम विदाउट combination कैसे करते? मैं कहूँ आपसे कि मुझे पहली गेंद ग्रीन चाहिए, ठीक है भाई? तो पहली अगर गेंद ग्रीन होती है तो मेरे फेवर में कितने outcomes हैं? चार। और गेंदें कितनी हैं टोटल थैले में? सोलह। तो सोलह में से चार गेंदें मेरे फेवर में हो गई। बोलिए हाँ या ना? जी बिल्कुल हाँ। अब अगर मैं दूसरी गेंद चुनने जाता हूँ, कौन सी गेंद चुनने जाता हूँ? दूसरी गेंद चुनने जाता हूँ तो मैं देखता हूँ कि मुझे दूसरी गेंद भी ग्रीन चाहिए। अब अगर मैं थैले की तरफ़ देखता हूँ तो थैले में ग्रीन गेंदें कितनी बची होंगी? तीन बची होंगी, क्योंकि चार में से एक तो निकल ही होगी, हाँ या ना? तो अब मेरे फेवर में कितनी गेंदें बची होंगी? तीन बची होंगी। और कितनी गेंदें टोटल बची होंगी थैले में? तो सोलह न होकर पंद्रह बची होंगी। कितनी बची होंगी? पंद्रह बची होंगी। अब यहीं से सॉल्व कर लो भाई, तो चार से सोलह चार बारी और तीन से पंद्रह पाँच बारी और ये एक, तो यहाँ पर भी आंसर क्या आएगा? वन अपॉइंट ट्वेंटी आएगा। तो चाहे आप नॉन टेक्निकल, मैं बार बार बोल रहा हूँ, चाहे आप combination लगाओ, लेकिन अगर combination अच्छे से सॉल्व करना आता है, फास्ट सॉल्व करना आता है, जो मेथड मैंने आपको समझाया है, जो ट्रिक समझाई है, तो आपको ज़्यादा टाइम इसमें भी नहीं लगेगा। क्लियर है? तो उम्मीद है कि ये क्वेश्चन भी समझ में आया होगा। दो गेंदें चुनी गई हैं। अब यहीं पर सपोज करो तीन चुनने को बोलता, अगर यहाँ पर तो तीन की तीन ग्रीन चुनने को बोलता कि तीनों ग्रीन होने की probability क्या होगी। अब तीन बॉल होती तो यहाँ पर आप combination लगाते तो फोर सी थ्री हो जाता, क्योंकि मुझे चार में से तीन चाहिए, और टोटल outcomes क्या बनते तो सिक्सटीन सी थ्री बनते। अब इसको अगर आप सॉल्व कर लेते तो भी आंसर आ जाता। वहीं पर अगर आप रैंडमली ऐसे सॉल्व कर रहे होते नॉन टेक्निकल लैंग्वेज से, तो चार बटे सोलह पहली के लिए हो गई, दूसरे के लिए तीन बटे पंद्रह हो गई, तीसरी के लिए दो बटे चौदह हो गई, क्योंकि यहाँ ग्रीन दो बची होंगी और गेंद थैले में चौदह बची होंगी, क्योंकि हम गेंदों को रख नहीं रहे हैं। दोबारा से थैले में रख नहीं रहे। अगर रख देते तो यहाँ पर भी सोलह होता, यहाँ पर भी सोलह होता। क्लियर है? तो उम्मीद है कि आपको ये क्वेश्चन समझ में आ गया होगा, चाहे आप तीन निकालो चाहे चार निकालो। अगर एक ही कलर की चाहता है तो तो बहुत आसान हो गया भाई, क्योंकि सिंपल सा उसी में से चुनना है आपको, किसी दूसरे में से चुनने की जरूरत नहीं है। क्लियर है? तो उम्मीद है कि आप इस क्वेश्चन को समझ चुके होंगे, इस क्वेश्चन का सॉल्यूशन समझ में आया होगा। ये तीन गेंद हो या चार गेंद हो, डजेंट मैटर, अगर एक ही कलर की मांग रहा है तो आपको कोई आपत्ति नहीं होगी। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। एक बैग में तीन हरी, पांच पीली और सात लाल गेंदें भाई, ठीक है। तीन ग्रीन हैं और पांच येलो हैं और सेवन जो हैं वो रेड हैं, ठीक है। अब उसको क्या चाहिए, दो गेंद निकाली जा रही है भाई, ठीक है। अब यहाँ पर दोनों की दोनों कैसी चाहिए उसको, तो दोनों पीली चाहिए। अब मुझे बताओ पीली कितनी है मेरे पास, पांच हैं। तो पीली पांच हैं तो मेरे को पांच गेंदों में से कितनी चुननी है, दो चुननी है। तो यहाँ फाइव सी टू, ये मेरा फेवर हो गया, ठीक है। दो गेंदें चुनने के तरीके जो मेरे फेवर में होंगे वो पांच सी टू होंगे, ठीक है। अब यहीं पर टोटल गेंदें कितनी है भाई, तो तीन और पांच आठ और सात पंद्रह, पंद्रह गेंद है टोटल। और टोटल outcomes जो बनेंगे दो गेंद चुनने के वो पंद्रह में से बनेंगे। तो probability क्या होती है भाई, favourable outcomes upon total outcomes. तो टोटल outcomes बनेंगे पंद्रह गेंदों में से, लेकिन मेरे फेवर में होंगे सिर्फ पांच गेंदों में से, क्योंकि पीली गेंदें जो हैं, येलो जो बॉल हैं वो फाइव हैं। क्लियर है? अब फाइव सी टू को सॉल्व कर लो भाई, तो फाइव इंटू फोर दो बारी ओपन कर दो फैक्टोरियल फाइव को। अब टू को सॉल्व करोगे तो यहाँ टू को ओपन कर दो भाई फैक्टोरियल टू को, ठीक है, तो टू इंटू वन हो गया। अब ऐसे ही फिफ्टीन सी टू का मतलब हुआ कि फिफ्टीन को टू टाइम्स ओपन कर दो फैक्टोरियल फिफ्टीन को, तो फिफ्टीन इंटू फोर्टीन, ठीक है, और अपॉन टू फैक्टोरियल को ओपन किया टू इंटू वन, इससे ये कैंसिल हो गया, बहुत अच्छे। पांच से ये तीन बारी, बहुत अच्छे। दो से ये दो बारी, बहुत अच्छे, और दो से ये सात बारी। क्लियर है? अब यहाँ पर आप सॉल्व कर लीजिए तो टू बाय ट्वेंटी वन इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा। कितना हो जाएगा, टू बाय ट्वेंटी वन। तो भैया दो बटे सात या इक्कीस इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा। उम्मीद है कि आपको ये क्वेश्चन भी, ये सॉल्यूशन भी समझ में आया होगा। अगर आप नॉन टेक्निकल बोलते तो पीली कितनी है भैया, पांच है, तो पहली गेंद के पीला होने की probability जो होगी वो फाइव अपॉन कितना होगी, पंद्रह होगी। अब दूसरी गेंद के लिए पीला होने की probability क्या होगी, तो दूसरी गेंद मेरे पास कितनी बची होंगी पीली, तो चार बची होंगी थैले में। लेकिन अब टोटल बॉल कितनी बची होंगी, पंद्रह ना होकर चौदह बची होंगी। अब यहाँ चौदह लिख दीजिए, तो पांच से तीन बारी, दो से दो बारी और दो से सात बारी, तो भी आंसर क्या आता, टू बाय ट्वेंटी वन, ठीक है। तो ये probability होती दोनों गेंदों के पीले होने के लिए। क्लियर है? तो उम्मीद है कि यहां तक भी ये क्वेश्चन समझ में आया होगा, और अगर ये सॉल्यूशन अच्छे से समझ में आया है तो चलते हैं हम अपने अगले क्वेश्चन पर। और अगला क्वेश्चन क्या कहता है भाई, यहाँ बोल रहा है कि तीन हरी हैं, थ्री ग्रीन हैं, फाइव ब्लैक हैं और सेवन रेड हैं। बहुत अच्छे, ठीक है। अब यहाँ पर भी दो गेंदें ही निकाली जा रही हैं भाई, तो two balls are drawn at random, ठीक है जी। उसके बाद बोलता है कि एक काली होनी चाहिए और एक लाल होनी चाहिए, तो वन बॉल ब्लैक चाहिए उसको और वन बॉल रेड चाहिए उसको, ठीक है। तो एक बॉल ब्लैक चाहिए और एक बॉल रेड चाहिए। अब यहाँ पर दो कंडीशन होती हैं, ध्यान से समझिएगा। पहली काली और दूसरी लाल, ठीक है, ये अलग कंडीशन है, और एक लाल और एक काली ये अलग कंडीशन है, क्योंकि पहली लाल हो सकती है दूसरी काली हो सकती है, या पहली काली हो सकती है दूसरी लाल हो सकती है, ये दो अलग अलग चुनने के तरीके हो सकते हैं, ठीक है, ऑर्डर पर। और वहीं पर अगर ऑर्डर फिक्स कर दे कि नहीं भाई पहली ब्लैक चाहिए और दूसरी मुझे लाल चाहिए, वो अलग कंडीशन हो जाती है, लेकिन कोई दिक्कत नहीं है, आप दोनों को करना सीख जाइएगा। तो यहाँ पर दो बॉल चाहिए, अब एक ब्लैक चाहिए। मुझे बताओ ब्लैक कहाँ से मिलेगा? पाँच में से, तो फाइव सी वन, एक बॉल ही तो चुननी है ना मुझे, एक ही तो ब्लैक चाहिए, तो फाइव सी वन हो गए मेरे चुनने के तरीके, ठीक है। और दूसरी मुझे लाल चाहिए तो ये कहाँ से मिलेगी? सेवन में से, तो सेवन सी, और यहाँ भी कितनी चुननी है मुझे? एक ही चुननी है, क्योंकि एक ब्लैक चाहिए और एक रेड चाहिए। ब्लैक मिलेगी ब्लैक में से, रेड मिलेगी रेड में से, इसीलिए बोल रहा हूं कॉम्बिनेशन की वीडियो जाकर देख लो, जिससे आपको ये चीजें बहुत अच्छे तरीके से समझ में आए, आपको कोई तकलीफ ना हो, परेशानी ना हो समझने के अंदर, ठीक है। तो यहाँ सेवन और सेवन में से कितनी चुननी है? एक ही चुननी है। अब मुझे बताओ मैंने गेंदें कितनी चुनी? दो। और टोटल outcomes बनाने हैं मुझे, तो टोटल outcomes मेरे पास कितनी गेंदें भाई? तीन और पांच, आठ और सात, पंद्रह, ठीक है। पंद्रह गेंदें हैं मेरे पास, पंद्रह गेंदों में से मैंने दो गेंदें चुननी है, तो टोटल outcomes बनेंगे फिफ्टीन सी टू। कितने बनेंगे भाई? फिफ्टीन सी टू। अब इसको सॉल्व कर लो, फाइव सी वन को सॉल्व किया मैंने तो ये फाइव आया, ठीक है। सेवन सी वन को सॉल्व किया मैंने तो ये सेवन आया, ठीक। और यहीं से फिफ्टीन सी टू को सॉल्व करता हूं मैं तो फिफ्टीन इंटू फोर्टीन, ठीक है, और अपॉन टू इंटू वन, क्योंकि टू फैक्टोरियल भी ओपन करोगे आप, तो दो से ये सात, चौदह, सात बारी, ठीक है, टू से ये सेवन फोर्टीन कितनी बारी, सेवन टाइम्स कट जाएगा भाई, ठीक है। और सेवन से सेवन एक बारी और पांच से पंद्रह तीन बारी, तो इस क्वेश्चन के लिए जो आंसर आएगा वो वन अपॉन थ्री आएगा। कितना आएगा? वन अपॉन थ्री आएगा इस क्वेश्चन की probability. क्लियर है? तो उम्मीद है कि आप यहां तक भी समझ गए होंगे। अब ये बात अगर आप समझ चुके हैं, ये सभी क्वेश्चंस अच्छे से समझ में आए हैं, ये वीडियो पसंद आई है, अब आप दो गेंद यहां पर अगर ये बोलता सपोज करो कि मुझे तीन गेंदें चुननी है, तो आप तीन गेंदें चुन लेते हैं भाई कि अगर एक लाल चाहिए, ठीक है भैया, तो सेवन सी वन, एक काली चाहिए तो भैया फाइव सी वन, और एक हरी चाहिए भैया तो थ्री सी वन। क्या ही दिक्कत आती। चुनने का तरीका पता होना चाहिए, मतलब कॉम्बिनेशन अच्छे से आना चाहिए। और मेरी कॉम्बिनेशन की वीडियो में ये गेंदों पर आधारित सवाल दे रखे हैं अच्छे से, वहां पर भी और वहां पर भी सारी बातों पर ये कितने पॉसिबिलिटीज बनती हैं, कितनी संभावनाएं बनती हैं, क्या-क्या ढंग होते हैं, ये सारी बातें पढ़ाई जा चुकी है। तो जाइए पहले पिछली वीडियोस देखिए, वहां से अच्छे से सीखिए और उसके बाद इस वीडियो को भी देखिए। लेकिन उम्मीद है फिर भी कि मैं आपको ये समझा पाया हूँगा, और अगर समझा पाया हूँ तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर कर दीजिएगा। मिलेंगे आपसे हम अपनी अगली वीडियो में एक और कॉन्सेप्ट के साथ। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।